आप सभी स्टुडेंट्स अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, आज आपको में टॉपिक पढ़ा रहे हैं, पिपसाय परिश्चे वा सुरच्छा सावदानिया, मतलए क्या चीज? आपका इंट्रोड़क्शन आफ ट्रेट एंड सेफटी मिजस, ठीक है? आप सब कौन कौन सी होते हैं, क्या होते हैं, इसके बारे में जानेंगे, कि एलेक्रिशन क्यों दरूरी है? कहते हैं नहीं कि एलेक्रिशन करना क्यों मस्ट है और क्यों इसको चूज करें? इस्टेट को क्यों चूज करें? कि किस लिए ये दरूरी है? तो मैं उसके बारे में आपको चारगारी देना चाहब होंगी सभी बच्छों को कि एलेक्रिशन जो इस टाइम पर जो चल रहा है तो उसी साथ से जो मशीनों का उप्यों बढ़ गड़ा है देखते हैं आज कर समय में सबसे ज्यादा वर्क मशीनों से लिया जा रहा है मशीनी यूग कहलाता है कि मशीनी यूग आ गया है इसलिए इसे कल यूग या कल पूर्जों का यूग का हदाता है क्या का हदाता है इसे कल यूग या कल पूर्जों का यूग भी कहते हैं प्रतेक मशीन को चलाने के लिए सक्ति की आवश्रक्ता होती है, किसकी आवश्रक्ता होती है, सक्ति की आवश्रक्ता होती है, जो भी जिस तरह की मशीनें होती हैं, उनको चलाने के लिए हमें सक्ति की आवश्रक्ता पड़ती है, और सक्ति के रूप में ही आसानी से दूरस्त स्थान तक इस्थानांत्रित की जा सकती है जो भी है आपका जो इस्थानांत्रित की जाती है वो किसके द्वारा इस्थानांत्रित की जाती है एलेक्टिक के द्वारा मुझे कि आपका मशीनी मशीनी तौर पर की जा सकती है सकती विदुद सकती के रूप में ही आसानी से दू आज के टाइम पे कि इसको चूज करना मस्ट हो गया है और विद्धुत प्रणाली को सुचार रूप से चलाने के लिए अबर्शक्ता इसलिए पढ़ रही है और इसलिए आपको मस्ट भी है कि इलेक्रिशन के बारे में जाने और उसके बारे में पढ़े और इसको सबसे ज्यादा महता भी दी गई है इसलिए इसके लिए मैं आपको संचे में जैसे कि कुछ चीदन पॉइंट्स बता दे रही हूं कि इलेक्रिशन की आवशक्ता हर्च फेत्र में होती है जैसे कि निम्न प्रकार से कि आपका इलेक्रिशन समधित कर्मी क्या चीज़ है जो कर्मी होता है आपका इस टेंडी में कर्मी के रुप में जैसे कि फैक्ट्रीज में हो गया जैसे फैक्ट्रीज में है बिजली घरों में हो गया और वेबसाइट प्रतिस्ठानों में आवाशी मकानों में विद्धुत यंत्रों जैसे उपसकरों और फिटिंग माप यंत्रों रिले मतला कि काफी चीज़ों में इसका यूज हो गया फिटिंग इस्थाफना मरमत तथा अनुरचण का कारे करते हैं किसके लिए कि कि सभी जगह ज्यादातर यूज़गा आपका ये अलेक्रीशन परता है जिसके लिए हमें सबसे ज़्यादा कद्शादा बहुती है धिकैं उसके बात त法 क सामानस तोर्पे उलेक्रिशन क्या होगा विमिन प्रतिष्ठानों में विद्धुत पर्पतों में किस्थापना के लिए कि जैसे कि उसका संचालन करने के लिए लेखाचित्रों में विद्धुत मोटरों का किस किस तरह की चीज़ों का अलेक्ट्रिशन में ज़रूरत होती है जैसे कि विद्धुत मोटरों में ट्रांसफार्मरों में स्विच गियर तथा अन्य वैद्धुतिक यंत होते हैं और जैसे कि कई सितियों में फिटिंग्स में जरूरत होती है पिटिंग्स के अंसाल जरूरत पड़ती है उसके अलावा जो तार वायर्स डाले जाते हैं केबल्स डालना और साधार तौर पर केबल्स को जोड़ना के तरह से विद्धुत मोटरों और पंपों को का प्रचालन देख भाल और अनुरजण का का कार्य भी एलेक्ट्रिशन क असले पर्च होता है। और कैसे आपका यह सामालिए इसी लिए आपको ज़रूरी है यह सब चीजों का नॉलेज भी आन इंसान रखने लगा है उसके अलावा जब आप एलेक्रीशन में एलेक्रीशन ट्रेट से आप आई करते हो तो सबसे ज़्यादा मस्ट होता है इन चीजों का अपको धहान भी रखना और क्या उद्देश है इसका क्या वर्क है इन सब चीज होते हैं रोजगार पाने के जितने भी उसर होते हैं तो इलेक्रीशन में सबसे बेस्ट आपका इलेक्रीशन होता है क्यों आज कल के टाइम पर मसीनी यूप होने के कारण आपका इलेक्रीशन में सबसे ज़्यादा इसकोप होने के कारण इसमें रोजगार पाने के आउसर में ही बहुत होते हैं जैसे इस्थानी वि दूद बोर्ड बॉल्ड हो गया रेलीवी clinical विभाग हो गया और जैसे की एयर पोर्ट राजकी है इह व्युने अर्द्ध राजकी है संस्थानों में और षाइब जो भी रोज़गार के असर प्राफ्त होती हैं तो जहाए हाएक गृच्राईट में हो जहाए प्राइबट में हूँ इसके आफ्सत बहुत जादा बढ़ गया है और घ्रिक में फैक ट्रीज में अव्प में जरूरी है हर फरेक्टी में होगा अलेक्टीशन ऐसा है हो नहीं सकता कि एलेक्टीशन ना मुण बिल्डिंग्स मनी हैं तो उसमें भी आपको जरूरी है अलेक्टीशन के लिए सिनेमा घरों मौल सभावनों में पैद्दूत उप्संसकारों में महलें तो परिछर अनुरचर सारी चीज़ें दिखे जा सकती हैं कि आपको यह सब चीज़ें मिलेगी अलिक्तिशिन तो आम तोर पे सब जगे सभी बीलडिंग्स या कहीं वी हो कि मैं मैं में कहीं बी किसी भी ऐसा एक बीइस में नहीं होगा जिसमें आपको एलेक्टरिक की जरुरत ना पड़े रिप ACK के लिए आपका ये ऐलेक्टिशिं की जरुरत ना पड़े चिक है तो वोटल, रेस्वार्ट और विदु दुकानों और विदु सान्थों को नुट करने के लिए रांस्पार्मार क्लिविए की दुकानों में मोटल का इन सब चीजों के लिए धरूरी है एइवाटल रिश्वार्ट और जैसे हास्पिटल हो गया फ्लैट्स हो गया विदुद से जहां-जहां पर विदुद का यूज होता है जैसे कि अलेक्रिक्टरिकिट्रिटरि जहां-जहां पर यूज होती है वहाँ वहाँ आपको रोजगार पाने के आउसर बढ़ दाती है तो रोजगार इस तरह से पाने के आउसर होंगे अब आते हैं स्वरोजगार के आउसर आपको स्वरोजगार के आउसर कैसे प्रदान होगे कैसे मिल सकता है खुद का बिजनेस कैसे आप स्टार्ट अप कर शकते हैं तो इसमें स्वरोजगार के लिए काफी अच्छी उपलग भी होती है कैसे कि जैसे गाउं सहरों में जो एलेक्टिक का एलेक्टिक फिच गियार्स हैं मोटर की मरमद वा सेवा के इंद्रबनियों होते हैं में आपको स्वरोजगार खुद का भी सुरू कर सकते हैं होटलों रिशोडों और निदी हॉस्पिटल्स बैंक हो गया है और वाइन करने के लिए मरमद करने के लिए ठेकेदारी का यूज हो जाता है आज कर ठेकेदारी में ही काफी चीज़ें हो गई हैं तो जिससे सुरोजगार के उसर बढ़ चुके हैं विद्दुद पैनल्स के निर्मान करने की ठेकेदारी हर चीज़ की ठेकेदारी के हाँ खुद तो हम कर रहे हैं और उसके लाबा बिजनिस को डेवलब कर रहे हैं दूसरों को भी रोजगार दे रहे हैं आईडिया है की एलेक्ट्रिशन के फिल्ड में जो है विद्दुत के जो आपके सुरोजगार के ऑश्र है वो बटह चुकिना विद्दुत पँंखों और मोटरों की फैंडिंग करना मोटरों की वाइनिंग का ठेका लेना उसके बाद में उसी तरह सुरोजगार के लिए धरेलू शाधनों की शेवा अमरच्छन वाव साधर एलेक्टिक गैजर की मरमत करना और भी चीज़ें जैसे की ठीक है इसी तरह से आपका चलता है और जैसे बहुत सी चीजों के लिए अवशक शुरच्छा नियम होने चाहिए अब आपका एलेक्टिक के लिए अवशक शुरच्छा नियम next point रहे अवशक शुरच्छा नियम भी जरुरी है जैसे कि आपको रोजगार के आउशर भी प्रतान हो रहे हैं, उसी अमशार आपको इससे सुरच्छा करना भी जन सुरच्छा के डियम जानना भी जरूरी है एक अच्छा सेवक है पर अच्छा स्वामी नहीं है, क्योंकि दुर्धटा से बजने के लिए सदयों सभी कारियों को नियम पूर्वक करने की आदत बना लेनी चाहिए क्योंकि नियम पूर्वक करेंगे तभी आपका इसमें कोई दुर्धटना नहीं होगी, जिसे कि आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं क्रियेट होगी यदि आपको उसको अच्छा सेवक मानना है, तो अच्छे सेवक से अच्छा बर किया राता है, उसी अंसार यदि आप उसको क्योंकि आपसे यह डेवलब है, अच्छा आपसे डेवलब है, वो आपसे नहीं, तो इसलिए इसको स्वामी नहीं बनाना चाहिए, इसको हमें सदर सेवक के रूप में समनना चाहिए, जिससे कि इस विससे पर कही चीजों की टिपडियां भी हुई है, सतर इसको पालन करना चाहिए, नियमों का इनके नियमों का पालन करना चाहिए, जैसे सुरच्छा के नियम बनाएगा है, सुरच्छा के नियम कई तरह से हैं, कई चीजों को हमें ध्यान भी रखना चाहिए, क्योंकि इससे सुरच्छा रखेंगे, तभी यह हमारे लिए ला जब वो उस पर बर्ग कर सकेदा, चिक्षा, नंगे चालकों का इस पर्स नहीं करना चाहिए, जो नंगे बायस होते हैं, जिसमें इंसुलेशन नहीं होता है, उनको टच नहीं करना चाहिए, कभी में स्विच आन, इस तिति में सोर्डिंग आयरन को बैच या मेज में नहीं र पर्स को साब, उस साब रखना चाहिए, और जो टूल्स होते हैं, टूल्स को हमेशा एक सिक्वेंस में रखना चाहिए, कि जैसे उद्धा मावस्ता में रखे, इधर उधर नहीं रखे, परिपत में केवल उचित छमता के फ्यूस यूस करना चाहिए, जो परिपत होता है, के संपर में आग आने से बचाने के लिए, आने से बचाने के लिए विस्तारदारों का यूज करना जरूरी होता है, यह नहीं कि आप उसके टुकडे लगाएं, मतलब कि कुछ भी करने के लिए, जोइंट्स कम हो, बहुत जादा बेटर है, तो नियू, आपका वायर होना च प्रटिंग नहीं होनी चाहिए, जिससे कि आपको दिकर ना हो, हर्जे के टेक का यूज ना हो, ठीक है, वा फाइट पिन सॉकेट्स ट्लक्स उत्तन दसा में होने पर भी इंटाप्ट यूज करना चाहिए, आईसाई मानक वाले उपसादनों का भी यूज करना चाहिए, क्य कि इसमें कोछ लाबरवाही से काम बर्ट नहीं होता है, अच्छे स्टेंडर्ड के होती है, वायर्स तो इनका यूज किया राता है, ठीक है, मानक के अंसार ही ये चीज़े मनाई राती है, जिससे दिकर ना हो, उज़े स्थानों अत्वा खमों बर कारी करते समय, सदयों सु अच्छा पेटी का यूज करना चाहिए, ग्लाct का यूज करना चाहिए, रवड के भूते पेहना चाहिए, जिससे की प्रोब्लम्स ना भू तिकट ना हो, केबस तद हा, डोरियां जो होती है, पोर्सलीन की नालियों में से निकाल कर ही लकडी विभाज को में से निकाल है अलकि पॉर्स्लीन के नालियों में निकाल विभाज को निकालें, केब ऐसको को उसे निकालें। उसी साथ कि जैसे आपको किसी लोह की चीज़ूं में नहीं होना चाहिए। लगणी कि वयर टच होने में अलगए सूखी लगणी रोती है। तो उसमें कोई दिक्कष्यमarna से एक दिकी कोई भाँ मुझातों को कभी अपने हाथ और मशीनो सभें नहीं रखने हैं। भीली पाहों की कमीज तथा जूलती हुन, टाइप बहन कर मोटर के पास में नहीं जाना चाहिए, जनित्र के चल भाग और गेरों को कभी कारण ना करें, अलग उसमें कभी कारण ना करें, धीले कपड़े बहन करें, जिन परिपतों के स्विचों को आफ किया हुआ हो, उनके व्यूस को अलग कर दें, उनके जो व्यूस केओर हों को अलग कर दें, जाने सुरेश्चित जगए पर उचित संसथ्षंण में रख दें और शिच का पटिका लगादे, और बड़िच को का नियुपर पटिका लगादें, कि जिस पर लीखा हो कि लाइन पर, लाइन पर और जैसे कि सेडी को उपयोग करब ई-लायन्स को और डिकारइब और है लकड़ी को होना जाई चैनल ठीक है वितुत को जुड़े वितुत से जो जुड़े होते हैं उरजावान परिपत होते हैं उनपर कार्मेंट ना करें यदि आवर्शब हो तो रबर के दस्ताने पहने रबर के दस्ताने बचटाई का यूज करें तिकिए परिपत में केवल ऊची छ held की ही यूज लगाने चाहिए तलाच genres अलीपी नहीं करने चाहिए वीत्तोarni के संभंद में collection जो होते हैं को कसे होने घ्तिले नहीं होने चाहिए ठिले जुडे盃 तो होकी हैं अगनी संकर्मल की आपका जैसा की मीले हुए तो ऐसले जो इस पारकिंग होने लगती है तो वो चीज नहीं होना जए आपने जो जैसे कि आपका कर्णेक्शन ही लाग हुआ तो उसमें ऐसा होता है कि बता ज़ता है कि स्पार्किंग होने लगी तो उसमें दिक्कत होती है स्पार्किंग से ही जैसे कोई केबल से और वो सारी चीजें दिक्तर करती वारी भी आपकी खराब हुने कड़ा रहता यह अंत्रों वस्विच गियर के आंत्रिक भागों को बेट छहचार नहीं करनी चाहिए उचे बोल्टेता लाइनों के लिए संधारितों के एस्थेटिक बोल्टेता जो होती है वो निरावेशित होनी चाहिए निरावेशित कर दें कि पानी की जो लाइन्स है लाइनों को भी अर्थिम ना करें जो पानी की लाइन्स होती है उसमें भी अर्थिम ना जा सके इस तरह से कनेक्शन करना चाहिए बैदुत संस्कारों का जो होना चाहिए वो जलका यूज ना करें ठीक है यह सारी चीदे आप लोगों बहुत अच्छे दिधान देखनी चाहिए ठीक है अब आपका जो कल नेक्स्ट आपका टॉपिक होगा यह आपका टॉपिक समाप्त हो चुका है इक हो उसके लिए सबीक हो गनेवाद हो